रनिंग करके फ्रंट कैमरा में वीडियो स्टेबलाइजेशन टेस्ट करते हैं। ये है जी Infinix zero 20 का Full Review. अनबॉक्सिंग वीडियो में ज़्यादा चीज़ें इस फ़ोन के बारे में हम डिस्कस नहीं कर पाए थे क्योंकि इसको मैंने प्रॉपरली टेस्ट नहीं किया था। इसकी कैमरा की परफॉर्मेंस, सेल्फी की परफॉर्मेंस, इसकी बैटरी की चार्जिंग स्पीड और इस फ़ोन के रिलेटेड जो भी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको बताना ज़रूरी हैं वो आज की इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे।
अस्सलाम वालेकुम। डिवाइस का डिज़ाइन मुझे काफ़ी अच्छा लगा, अपीलिंग लगा, लेकिन डिज़ाइन के अंदर कुछ चीज़ें हैं जो डिस्कस करना ज़रूरी हैं। सबसे पहले ये जो साइड्स हैं ना इस फ़ोन का, ये जो फ्रेम है ये काफ़ी ग्लॉसी बनाया गया है। अगर ये मैट फिनिश में रखा जाता तो और ज़्यादा मिनिमल और और ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड लुक इस फ़ोन की बन सकती थी। और डिवाइस की थिकनेस मुझे थोड़ी सी ज़्यादा लगी, लेकिन ओवरऑल जो इन हैंड फील है वो काफ़ी अच्छी निकल कर आती है और आपको थोड़ी आईफोन वाली साइड्स के लुक इस फ़ोन के अंदर मिल जाएगी। और डिवाइस के वेट की बात करें तो मैंने एक्चुअल में किराने स्टोर पर जाकर चीनी तोलने वाले कंडे पर इसका वेट किया, दो सौ ग्राम वेट वहाँ पर निकल कर आ रहा था और होल्ड करने में मुझे दो सौ ग्राम जो है वो ठीक ठाक वेट लग रहा है, यानी वेट डिस्ट्रीब्यूशन ठीक है, कहीं से भी ये नहीं लगता कि ऊपर की जानिब फ़ोन भारी है और नीचे से हल्का है। ओवरऑल सही से डिस्ट्रीब्यूटेड है वेट इस फ़ोन के अंदर। सिक्स पॉइंट एट इंचेस का एक एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है। डिस्प्ले की स्पेसिफिकेशंस यहाँ पे आपको मिल रही होंगी। स्पेक्स बताकर टाइम ज़ाया नहीं करूँगा, बल्कि अपना एक्सपीरियंस बताऊँगा, क्योंकि ये Full Review वीडियो है। डिस्प्ले के हवाले से मुझे कोई ख़ास प्रॉब्लम फील नहीं हुई, लेकिन यहाँ पर भी कुछ चीज़ें डिस्कस करना ज़रूरी हैं। आपको नॉच वाला डिस्प्ले मिल जाता है। सबसे पहले यहाँ पे पंच होल होता तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लुक डिस्प्ले की निकल कर आ सकती थी और बेजल्स जो हैं वो थोड़े से नोटिसेबल हैं। अगर बेजल्स को भी मज़ीद थोड़ा कम किया जाता तो इस फ़ोन की फ्रंट लुक तो Infinix Note twelve V I P की तरह बहुत ज़्यादा खूबसूरत निकल कर आ सकती थी। लेकिन भाई ओवरऑल जो डिस्प्ले की क्वालिटी है उसमें किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया। अगर आप इस फ़ोन को धूप में भी यूज़ करेंगे तो सिक्स हंड्रेड प्लस निट्स की ब्राइटनेस की वजह से आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतर विजिबिलिटी मिल जाएगी I P S display की निस्बत। और ओवरऑल अगर आप इसके ऊपर कोई वीडियो वगैरह देखते हो तो आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा, क्योंकि ये जो एमोलेड डिस्प्ले है आपको कलर्स और ख़ास तौर पर ब्लैक्स कॉन्ट्रास्ट बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से दिखाता है। और इस फ़ोन में ड्यूअल स्पीकर्स भी मिल जाते हैं। अगर आप मीडिया वगैरह कंज्यूम करते हो, ज़्यादा नेटफ्लिक्स देखते हो, सीरीज़ देखते हो या फिर किसी भी किस्म की वीडियो अगर अपने फ़ोन पर देखते हो तो आपको भाई जो बहुत ज़्यादा अच्छी साउंड की क्वालिटी ये फ़ोन देने वाला है। कैमरा डिपार्टमेंट को डिस्कस कर लेते हैं। इस फ़ोन में फ्रंट साइड पे सिक्सटी मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी की फ़ोटोज़ तो आपको दे देगा। उसी के साथ साथ यहाँ पर ओ I S की सपोर्ट मिल जाती है, ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन, और ये इस फ़ोन की एक मेन हाईलाइट है जिसकी वजह से इसको जो है वो एडवर्टाइज़ किया जा रहा है। और optical image stabilization front camera के अंदर मुझे जो है वो अच्छी काम करती हुई नज़र आई, लेकिन ओ I S के साथ ई I S को भी अप्लाई किया गया है। जब आप वीडियो इस फ़ोन के फ्रंट कैमरा से शूट करोगे तो आपको नॉर्मल मोड मिलेगा और एक आपको मिलेगा स्टेडी मोड या फिर स्टेबलाइज्ड मोड। जब आप स्टेबलाइज्ड मोड को ऑन करोगे तो वीडियो थोड़ी सी क्रॉप हो जाएगी।
रनिंग करके फ्रंट कैमरा में वीडियो स्टेबलाइजेशन टेस्ट करते हैं।
और ये जो आप वीडियो देख रहे हो इस टाइम, ये इस फ़ोन के साथ स्टेडी रिकॉर्डिंग ऑन करके रिकॉर्ड की गई है।
और इसके ऊपर अगर आप देखो गौर से तो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है वीडियो। कंटेंट क्रिएटर्स को ये जो चीज़ है ना भाई रिक्वायर्ड थी इन्फिनिक्स की डिवाइसेस में, और ये जो चीज़ है ना वाकई में काफ़ी काम आने वाली है। और इस फ़ोन का Oppo F21 Pro के साथ कंपैरिजन भी किया है हमने, जिसमें स्पेसिफिकली Camera के अंदर इन डेप्थ चीज़ों को देखा है, वो भी आप देख सकते हो। फ़ोटोज़ की अगर बात करते हैं तो फ्रंट Camera काफ़ी अच्छी क्वालिटी की फ़ोटोज़ कैप्चर कर लेता है। इसमें 60 मेगापिक्सल का एक डेडिकेटेड मोड मिल जाता है। जब आप उस पर क्लिक करके फ़ोटो बनाएंगे तो आपको जो है वो बाई डिटेल थोड़ी ज़्यादा मिलने वाली है फ़ोटोज़ में। और नॉर्मल मोड के अंदर भी पिक्चर क्वालिटी मुझे अच्छी लगी और डिटेलिंग मुझे बहुत अच्छी लगी। पोर्ट्रेट मोड के अंदर बहुत ज़्यादा अच्छी फ़ोटोज़ आती हैं, कोई एज डिटेक्शन का प्रॉब्लम मुझे देखने को नहीं मिला। और अगर हम बात करते हैं इस फ़ोन के अंदर भाई फ्रंट Camera के अंदर एक छोटी सी मेरी सजेशन की, तो वो ये है, मैं इन्फिनिक्स को कहना चाहूँगा कि अगर कोई अपडेट के साथ इस फ़ोन के अंदर फ्रंट Camera के अंदर जो पोस्ट प्रोसेसिंग है उसको ऐड किया जा सकता है तो वो जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी बात होगी। फ्रंट Camera के अंदर पोस्ट प्रोसेसिंग मुझे जो है वो थोड़ी सी मिसिंग लगी। जब आप बैक Camera के अंदर पोर्ट्रेट मोड में फ़ोटो बनाते हो तो आपकी फ़ोटो के अंदर पोस्ट प्रोसेसिंग ऐड की जाती है, जिसकी वजह से फ़ोटो काफ़ी इन्हेंस हो जाती है और फ़ौरन से फ़ोटो पर क्लिक करते ही आपको कुछ इफेक्ट्स अप्लाई होते हुए नज़र आएंगे और वो विजिबल डिफरेंस क्रिएट करते हैं। ये चीज़ अगर फ्रंट Camera के अंदर भी ऐड हो जाए तो काफ़ी अच्छा हो सकता है, लेकिन फ्रंट Camera की क्वालिटी में किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं दिया गया। ख़ासतौर पर वीडियोज़ के लिहाज से सेल्फी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है इस फ़ोन की। अगर हम बैक Camera की बात करते हैं तो अगेन स्पेक्स यहाँ पे आपको नज़र आ रही होंगी। 108 मेगापिक्सल का मेन Camera है, साथ 13 मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल सेंसर मिल जाता है। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कंटेंट क्रिएटर्स के लिए। और एक 2 मेगापिक्सल का एआई लेंस दिया गया है इस फ़ोन के अंदर। अगर हम बात करते हैं मेन Camera की क्वालिटी की, तो बैक के ऊपर भी आपको स्टेबिलिटी मिल जाती है वीडियोज़ के अंदर, जो कि काफ़ी अच्छी तरह से काम करती है।
बैक Camera के अंदर नॉर्मल वॉकिंग में आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे स्टेबलाइजेशन का मोड ऑफ है। नॉर्मल वॉकिंग में ये है वीडियो स्टेबलाइजेशन के साथ, और इस टाइम जिटर्स थोड़े कम हो चुके हैं। एजिस पर मुझे थोड़ी सी मूवमेंट नज़र आ रही है, लेकिन सेंटर जो है वो काफ़ी हद तक स्टेबल है।
इस फ़ोन के अंदर जो 13 मेगापिक्सल का वाइड एंगल सेंसर है उसके अंदर भी आपको स्टेडी रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है। यानी कि अगर आप व्लॉगिंग करना चाह रहे हो इस फ़ोन के साथ तो वाइड एंगल सेंसर में हल्की सी क्रॉपिंग के बाद भी जो एरिया है वो काफ़ी वाइड रहता है और आप जो है वो अपना कंटेंट इसके थ्रू शूट कर पाओगे। स्लो मोशन भी आप इस फ़ोन के अंदर बना पाएंगे और भाई फ्रंट Camera के अंदर भी स्लो मोशन का ऑप्शन मिल जाता है। 120 FPS पर बना पाएंगे, 720p की रेजोल्यूशन मिलेगी, लेकिन स्लो मोशन के अंदर आपको काफ़ी बेहतर क्वालिटी मिलेगी, स्मूथ मिलेगी वीडियो और स्टटर्स नहीं मिलेंगे, स्मूथनेस अच्छी मिलेगी।
बैक Camera के अंदर भी फ़ोटोज़ की क्वालिटी बहुत अच्छी है, डायनामिक रेंज काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है और फ़ोटोज़ के अंदर क्लियरिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। अगर आप ह्यूमन पोर्ट्रेट्स की बात करते हैं तो यहाँ पर बैकग्राउंड को काफ़ी अच्छी तरह से डिफ्यूज़ किया जाता है और एक फ़िल्टर अप्लाई करके पोस्ट प्रोसेसिंग के थ्रू फ़ोटोज़ को अच्छा बनाया जाता है। डायनामिक रेंज काफ़ी अच्छी है और बैक Camera की फ़ोटोज़ अपीलिंग लगती हैं। कुछ इस तरह से जब आप फ़ोटो कैप्चर करेंगे तो पोस्ट प्रोसेसिंग का फ़िल्टर अप्लाई होगा।
अब आते हैं परफॉर्मर्स की तरफ, जिनको परफॉर्मेंस से ज़्यादा मतलब होता है। तो भाई इस फ़ोन के अंदर हीलियो जी नाइन्टी नाइन का प्रोसेसर लगाया गया है। बाकी सारी स्पेक्स आपको साइड पर नज़र आ रही होंगी, जिसके अंदर रैम है आठ जी बी की जो कि एक्सपेंडेबल है, और दो सौ छप्पन जी बी की सिंगल स्टोरेज का वेरिएंट आपको मिलता है। और ये स्टोरेज भी एक्सपेंडेबल है, आप इसमें मेमोरी कार्ड लगा सकते हो। और इस फ़ोन के अंदर अगर हम बात करते हैं चिपसेट की परफॉर्मेंस की, तो आप बहुत ज़्यादा आसानी से इस चिपसेट के थ्रू गेम्स को मीडियम सेटिंग्स पर खेल पाएंगे। पबजी में ये फ़ोन आपको बड़े आराम से भाई दे देगा forty F P S medium setting से ऊपर अगर आप गेम को खेलेंगे, यानी कि स्मूथ और बैलेंस पर 40 एफ पी एस मिलेंगे आपको। अगर आप एच डी पर जाते हो तो 30 एफ पी एस मिलेंगे। और इसमें आपको जायरोस्कोप भी मिल जाती है और ये फिजिकल जायरोस्कोप इस फ़ोन के अंदर दी गई है। मुझे डे टू डे यूजेज में कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला। मैं इस फ़ोन को पिछले 10-12 दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। मैंने इस पर गेमिंग भी की है थोड़ी बहुत और काफ़ी सारी फ़ोटोज़ मैंने इस फ़ोन से बनाई हैं। नॉर्मल मैंने इसको यूज़ किया है, थोड़ा बहुत सोशल मीडिया यूट्यूब भी देखा है और मुझे कोई स्टटर देखने को नहीं मिला। खैर वो स्टार्टिंग में किसी भी फ़ोन में नहीं मिलता, लेकिन मुझे जो है वो इसका एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा स्मूथ देखने को मिला। 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट जो है वो डिस्प्ले के अंदर स्मूथनेस को मज़ीद बढ़ा रहा होता है और जो चिपसेट की परफॉर्मेंस है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा ठीक ठाक निकल कर आ रही है। Out of the box Android 12 आपको देखने को मिल जाता है और ये जो इन्फिनिक्स का यू आई है एक्स ओ एस, इसका भी आपको लेटेस्ट वर्जन आपको इस फ़ोन में आउट ऑफ the box मिल जाता है, एक्स ओ एस 12.0। और ये जो 12.0 है ये एंड्रॉयड के साथ साथ ही चल रहा है, अपडेट हो रहा है। और इसके अंदर भाई आपको ग्राफिकल अपग्रेड्स मिल जाएंगे। आप इस फ़ोन के अंदर देखेंगे आपको स्टेटस बार के अंदर, टोगल्स के अंदर, एनिमेशंस के अंदर, ट्रांजिशंस के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें नई देखने को मिलेंगी और ये जो है इस फ़ोन की लुक को मज़ीद खूबसूरत बना देती हैं। मज़ीद इसके अंदर इम्प्रूवमेंट्स की जाएँ तो और ज़्यादा ये यू आई अच्छी हो सकती है। थोड़ी बहुत ये एड्स वगैरह इनको हटाया जाए तो काफ़ी ज़्यादा क्लीन बन सकती है। 4500 एम ए एच की बैटरी मिलती है इस फ़ोन के साथ और जब मैंने इसको यूज़ किया ना, 4500 एम ए एच की बैटरी आ, सुनने में थोड़ी कम ज़रूर लगती है, लेकिन ट्रस्ट मी आपको बैटरी लाइफ में ज़्यादा फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। ये जो सिक्स नैनोमीटर का प्रोसेसर है हीलियो जी नाइन्टी नाइन, ये काफ़ी ज़्यादा पावर एफिशिएंट है। ये जितने नैनोमीटर कम होंगे, जितनी आ, कम नैनोमीटर पर फैब्रिकेशन होगी, उतनी ज़्यादा बैटरी की एफिशिएंसी अच्छी रहेगी, हीटिंग कम होगी। तो यहाँ पर जो है वो बैटरी जो है वो काफ़ी अच्छी आपको लाइफ दे देगी। नॉर्मल पाँच हज़ार एम ए एच की तरह ही कंसीडर कर सकते हो। थोड़ा बहुत डेफिनेटली नंबर गेम की वजह से फ़र्क तो ज़रूर होगा, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक फ़र्क देखने को नहीं मिला। चार्जिंग स्पीड की बात करें तो 45 वॉट का चार्जर साथ ही आपको मिल जाता है और ये चार्जर मैंने इस फ़ोन को ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज किया। खैर पाँच परसेंट ये फ़ोन था उस टाइम और पाँच परसेंट से मैंने इसको हंड्रेड परसेंट तक चार्ज किया। सवा घंटे के अंदर अंदर एक घंटा दस मिनट में ये फ़ोन फुल चार्ज हो गया। और आजकल टेम्परेचर ठीक है, ज़्यादा गर्मी नहीं है, तो चार्जिंग की स्पीड काफ़ी क्विक मिल रही है। मज़ीद ये चीज़ें डिपेंड करती हैं आपके इन्वायरमेंट पे, आपके इलाके के टेम्परेचर पर और आपके रूम पर। 57,000 इस फ़ोन की कीमत रखी गई है और ऑफलाइन मार्केट में शायद आपको थोड़ा बहुत डिस्काउंट भी मिल रहा है। लेकिन आजकल मैं जब भी किसी फ़ोन को लेने जाता हूँ मार्केट में तो शॉपकीपर मुझे यही कहता है कि आपको भाई इनवॉइस रेट पर ही डिवाइस मिलेगी, क्योंकि हमें डिवाइसेस की प्राइसेस का अंदाज़ा नहीं होता, कभी कम होती हैं कभी ज़्यादा होती हैं, इसीलिए हम इनवॉइस रेट पर सेल कर रहे हैं सिक्योरिटी के तौर पर। लेकिन इस फ़ोन में मैंने सुना है कि आपको कुछ डिस्काउंट्स ऑफलाइन मार्केट में देखने को मिल रहे हैं। अब मेरा फाइनल क्या रिव्यू है इस डिवाइस के बारे में, मैं ये कहना चाहूँगा कि आप इस डिवाइस को, इस फ़ोन को 2021 के किसी भी फ़ोन के साथ डायरेक्टली कंपेयर मत करें, क्योंकि 2021 एक ऐसा टाइम था जब सारे ब्रांड्स अच्छी स्पेसिफिकेशन के कंपटीशन के अंदर जो है वो डिवाइसेस लॉन्च कर रहे थे और उस टाइम जो है वो कम से कम प्राइस और अच्छी से अच्छी स्पेसिफिकेशन का टाइम था, ज़्यादा डॉलर का रेट तंग नहीं कर रहा था। और उसके बाद ये इंपोर्ट बैन नहीं थी, मज़ीद जो जीएसटी और ये टैक्सेस वगैरह इतने ज़्यादा नहीं थे। इसीलिए इस फ़ोन को अगर आप कंपेयर करोगे तो आप इसको आजकल के 2022 के रिसेंट जो फ़ोन सेल हो रहे हैं मार्केट में कमर्शियल यूनिट्स, उनके साथ कंपेयर करोगे तो ये फ़ोन रिकमेंडेबल है, बुरा फ़ोन नहीं है। अभी भी मार्केट में जो डिवाइसेस आ रही हैं इसके कंपटीशन के अंदर, इसके सारे कॉम्पिटिटर्स की निस्बत इस फ़ोन में बेहतर स्पेसिफिकेशंस हैं और उन डिवाइसेस की निस्बत प्राइस अभी भी कम है। डिवाइस दिखने में अच्छी है, कैमरास भी अच्छे हैं, फ्रंट कैमरा के अंदर भी मुझे क्लियरिटी अच्छी मिली पिक्चर्स की, वीडियोस की। बैक कैमरा के अंदर भी फ़ोटोज़ की क्लियरिटी वगैरह सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी हैं। बाकी मैंने अपने थॉट्स हर डिपार्टमेंट के अंदर बताए हैं, एडिशंस मैंने आप लोगों को दी हैं अपने रिव्यू के हिसाब से। आपको ये डिवाइस कैसी लगी, आपको ये रिव्यू कैसा लगा, आप इस डिवाइस के बारे में क्या सोचते हो, क्या ओपिनियंस हैं आपके, कॉमेंट सेक्शन में लाजमी से मुझे दीजिएगा। मज़ीद ऐसी वीडियोज़ देखने के लिए लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मज़ीद नया कंटेंट हम अपलोड कर रहे हैं वो आप तक प्रॉपरली पहुंच पाए। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।